IRE vs IND first T twenty match, Ireland versus India first T twenty match जो कि खेले जाने वाला है। गाइज India और आयरलैंड के बीच टी ट्वेंटी मैचों की नई सीरीज स्टार्ट हो चुकी है और इसका जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच है वो IND vs IRE के बीच खेले जाने वाला है। और अपन इस वीडियो में गाइज डिटेल में बात करेंगे इस मैच के बारे में और अपन देखेंगे गाइज क्या प्लेइंग 11 इस टी ट्वेंटी मैच में फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में India की रहने वाली है। क्या रोहित शर्मा, विराट कोहली जो इस वाली सीरीज में नहीं खेलेंगे तो भाई कौन से प्लेयर है जो इस सीरीज में खेलने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात है India के बेस्ट बॉलर जसप्रीत बुमराह की इस वाली सीरीज में वापसी हो रही है और वो काफी टाइम बाद कमबैक कर रहे हैं। और इसके बाद गाइस सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि गाइस क्या प्लेइंग 11 इस वाले मैच में आयरलैंड की रहेगी, क्योंकि गाइस India के तो आपको मोस्टली प्लेयर्स पता होंगे, बट सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि आयरलैंड के वो कौन से प्लेयर है जो खास तौर से टी ट्वेंटी में परफॉर्मेंस देते हैं। और साथ में अपन गाइस देखेंगे कि कौन से वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, किस तरीके की पिच रिपोर्ट रहेगी, क्या पिच बैटिंग को सपोर्ट करेगी या फिर बॉलर्स को। और बॉलर्स में भी गाइस सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि भाई स्पिनर्स को ज्यादा रखे या फिर फास्ट बॉलर्स को। तो गाइस आप लोगों के लिए एक एक चीज का डेटा लेके आया हूं और साथ में आपको बताऊंगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो कौन से प्लेयर है जो आपको आज के मैच में रखने चाहिए। तो गाइस आप सभी भाइयों का Sure Expert Support परिवार में मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एज ए छोटे भाई के नाते आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर आप पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस जल्दी से जाइए, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचते रहे। और साथ में इस वीडियो पे भी गाइस लाइक जरूर करना, क्योंकि गाइस इस वीडियो पे लाइक का टारगेट है 5000 लाइक्स का। और मुझे पता है गाइस मैंने आपसे जब जब मांगे है ना, आपने उससे ही ज़्यादा ही दिया और मेरी कोशिश रहेगी आपको इस वाले मैच में भी विनिंग करा के दूं, क्योंकि कई प्लेयर ऐसे हैं भाई जिनका सिलेक्टेड परसेंटेज बहुत हाई है बट वो आज के मैच में परफॉर्मेंस नहीं देने वाले। वो कौन से प्लेयर है उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ में गाइस इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे भी रहेगा। अगर आप इस वीडियो को पूरा वॉच करते हो, वीडियो पे लाइक करते हो और साथ में इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटे दबाते हो तो आप फ्री गिव अवे भी विन कर सकते हो। और वो कैसे मिलेगा फ्री गिव अवे वो भी आपको इस वीडियो में पता लगने वाला है, इसलिए वीडियो पूरा देखोगे तो स्मॉल लीग इजीली विन हो जाएगी, ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक आ जाएगी और फ्री गिव अवे भी मिल जाएगा। तो डिसाइड आपको करना है क्या करना है। तो IRE vs IND first T twenty match guys ये वेन्यू आपके सामने है Malahide cricket ground Dublin. Dublin के गाइज इस क्रिकेट ग्राउंड पे ये फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा और यहाँ पे किस तरीके की पिच रिपोर्ट रहती है वो मैं आपको अब यहाँ पे दिखाने जा रहा हूं।
देखिए गाइस, इस वाले ग्राउंड पर है ना अब तक टोटल 16 मैच खेले गए, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट ने 7, बैटिंग सेकंड ने 9 मैच जीते। एवरेज स्कोर की बात करूं तो 163 का है। इसके अलावा गाइस आपको बता दूं IRE vs IND मतलब आयरलैंड वर्सेस India के बीच अब तक टोटल 4 मैच खेले गए हैं लास्ट 5 सालों में, और 4 की 4 मैच India ने विन किया, आयरलैंड ने एक भी मैच विन नहीं किया है। और इसके अलावा गाइस इस वाले ग्राउंड पर मैंने लास्ट 5 मैचों का डेटा निकलवाया, जिससे मुझे पता लगा कि भाई इस पिच पे पेसर्स को मदद है या फिर स्पिनर्स को। तो आप देखिए गाइस लास्ट 3 मैचों में यहाँ पे टोटल 34 विकेट्स गिरे, जिसमें से फास्ट बॉलर्स को 21 और स्पिनर्स को 13 विकेट मिले। तो गाइस कहीं ना कहीं इस वाले पिच पे एक चीज तो क्लियर है, फास्ट बॉलर्स को मदद थोड़ी ज्यादा है कंपेयर टू स्पिनर्स के। बट गाइस आयरलैंड के साथ भी वही सेम दिक्कत होने वाली है जो वेस्ट इंडीज के प्लेयर्स के साथ हुई थी, उनको भी स्पिन खेलने में बड़ी दिक्कत आती है, तो वहां पे India के स्पिनर अच्छा करेंगे, बट आयरलैंड के मुझे लग रहा है फास्ट बॉलर्स काफी अच्छा करने वाले हैं। और इस वाले पिच पे अगर 10 विकेट गिर रहे हैं ना तो ज्यादातर विकेट्स फास्ट बॉलर से लेके जाते हैं, तो उनका रोल इंपॉर्टेंट होगा, बट स्पिनर को रखना पड़ेगा खास तौर से India के, तो ये चीज का ध्यान रख लेना। और एक काम गई जरूर कर लेना, मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support ऑफिशियल, जहां पे मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम देता हूं टॉस के बाद। क्योंकि होता क्या है गाइस, मैं अभी वीडियो बना रहा हूं, बट जब लाइनअप आएगी ना तब एक दो प्लेयर हो सकता है ना खेले, कई प्लेयर जुड़ जाए, तो मैं अपने टीम कॉम्बिनेशन में चेंज करता हूं। तो फाइनल अपडेट और फाइनल टीम के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल है guys Sure Expert Support official, ये आपके सामने लिखा हुआ है, और जिसका लिंक इसी वीडियो के comment में, डिस्क्रिप्शन में सबसे टॉप पर पहले नंबर का है। Telegram channel Sure Expert Support official, जो कि मेरा ऑफिशियल चैनल है, जहां पे मैं हर मैच की टीम देता हूं आफ्टर टॉस, वो भी एक्सपर्ट द्वारा बनाई हुई। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में सबसे टॉप पर पहले नंबर का लिंक है, बस क्लिक करके आपको टेलीग्राम पे आना है, वहां पे आपको हर मैच का अपडेट मिलेगा। जरूर से ज्वाइन कर लेना, जिन्होंने कर लिया अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं किया जरूर से ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल को। अब गाइस सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि भाई इस वाले वेन्यू पर अगर मैं लास्ट 2 मैचों की स्टडी करूं तो किस तरीके का स्कोर बना है। तो यहां पे गाइस मैच हुआ था 26 जून 2022 को आयरलैंड और India के बीच। भाई आयरलैंड ने पहले बैट किया तो 108 रन ही बना पाई, India ने 111 बना के इजीली मैच विन कर लिया। बट उसके बाद अगला मैच हुआ 28 तारीख को, भाई बहुत ही ज्यादा हाई स्कोरिंग मैच रहा। आप देखिए India ने पहले बैट करके 225 बनाए, आयरलैंड ने 221 बना दिए थे। काफी अच्छी फाइट हुई थी दोनों टीमों की तरफ। तो इस वाले पिच पे गाइज रन भी काफी बनते हैं क्योंकि पिच बैटिंग सपोर्टिव रहेगा, आपको एक बड़ा स्कोर यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगर India खेलती है तो आप बड़ा स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अगर आयरलैंड पहले बैट करती है तो हो सकता है उतना बड़ा स्कोर ना हो।
बट पिच बैटिंग सपोर्टिव है और फास्ट बॉलर्स को थोड़ी एक्स्ट्रा हेल्प है कंपेयर टू स्पिनर्स के, इस चीज का ध्यान रखना है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि भाई कौन से प्लेयर को रखे, ग्यारह प्लेयर कौन से हैं, बड़ा कंफ्यूजन है। तो अभी सारी चीजें क्लियर होगी और कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन है ना, वो बहुत ध्यान से कर लेना, क्योंकि आप ज्यादातर बैट्समैनों को ही बनाते हो, बट इस वाले मैच में ट्विस्ट है, मैं अभी आगे बताऊंगा आपको किसको बनाना है। और गाइज ये My11Circle ऐप है, आज का जो I N D versus W I first T twenty match है, यहां पर भी आपको एसयूवी कार जीतने का मौका मिल रहा है। फर्स्ट प्राइज है एसयूवी कार, और ये प्राइज आपको कैसे मिलेगा, कुछ नहीं करना, My11Circle ऐप को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको ऐप को डाउनलोड करना है। जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करोगे आपको कंपनी की तरफ से पंद्रह सौ रुपए का फ्री साइन अप बोनस मिल जाएगा भाई। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे मेरे लिंक से, comment सेक्शन में भी लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। और उसके अलावा जैसे ही आप यहाँ पे फर्स्ट डिपॉजिट करोगे, मान लो आपने हजार रुपए का डिपॉजिट किया, कोड यूज करना है एक्सपर्ट बारह, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, दो सौ रुपए एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा, मतलब टोटल बारह सौ मिल जाएंगे। तो जल्दी से जाइए My11Circle ऐप को डाउनलोड करिए और इस ऐप पे खेलना स्टार्ट करिए, क्योंकि यहाँ पे ग्रैंड लीग जीतने पर आपको कैश प्राइस के साथ एसयूवी कार भी मिलती है। कंपटीशन वगैरह बहुत कम है और बहुत ईजी विनिंग होती है। तो जरूर से My11Circle ऐप पे खेलना स्टार्ट कर देना, मेरी आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है। बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेलें और संभल के खेलें। अब गाइस इस आयरलैंड और India के फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में क्या प्लेइंग इलेवन दोनों टीमों की रहेगी, मतलब क्या प्लेइंग इलेवन आयरलैंड की रहेगी, क्या प्लेइंग इलेवन India की रहेगी, और वो कौन से प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, उनका कैसा रिकॉर्ड है अगर वो आज के मैच में खेलते हैं। तो एक एक प्लेयर के बारे में गाइस मैं डिटेल डेटा लेके आया हूं, पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा आपको कौन से प्लेयर को रखना है और कौन से को नहीं। बट एक काम कर देना, अभी भी वीडियो पे लाइक नहीं किया है तो कर देना, क्योंकि फ्री गिव अवे आपका वेट कर रहा है। साथ में चैनल सब्सक्राइब और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर का लिंक है, सबसे टॉप पे पिन किया हुआ। आयरलैंड की तरफ से बात करूं, देखिए एंडी बेलबाइन के साथ पॉल स्टर्लिंग ये ओपनिंग पे आएंगे। इसके बाद एल ट्यूकर आने वाले हैं, हैरी टैक्टर, इस प्लेयर पे गाइस काफी भरोसा रहता है, क्यों रहता है अभी बताऊंगा, इसका नाम ही टैक्टर है, ये टीम का बोझ उठाता है। इसके बाद Curtis Campher, Gareth Delany, George Dockrell, Mark Adair, Barry McCarthy, Jay Little और बेन वाइट। ये आयरलैंड की मुझे लग रहा है एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है। हाँ एक दो प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, शायद वो भी खेले, उनका रिकॉर्ड भी गाइस अभी आपको पता लग जाएगा। अब India की तरफ से गई सबसे अच्छी न्यूज क्या है कि जसप्रीत बुमराह की काफी टाइम बाद वापसी हुई है और वो इस वाली सीरीज में कप्तानी भी कर रहे हैं।
और इस वाले मैच में आप देखेंगे India की पूरी प्लेइंग इलेवन लगभग काफी चेंज दिखेगी जो वेस्ट इंडीज में थी। यहाँ पे आपको ऋतुराज गायकवाड़ के साथ यशस्वी जायसवाल ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। ऋतुराज राइट हैंडेड बैटर है, यशस्वी लेफ्ट हैंडेड बैटर है। इसके बाद संजू सैमसन एक्सपेक्टेड है नंबर तीन पे आए। नंबर चार पे तिलक वर्मा, रिंकू सिंह कोलकाता नाइट राइडर्स का आपको पता है उभरता हुआ प्लेयर था आईपीएल का, उसकी वापसी हुई है इस सीरीज में। इसके अलावा शिवम दुबे या जितेश शर्मा में से कोई एक खेल सकता है। मुझे लग रहा है हाई चांसेस है शिवम दुबे को टीम खिला सकती है, लेफ्ट हैंडेड बैटर है और एक बढ़िया हिटिंग कर सकता है। और ये चीज आपने चेन्नई की तरफ से देखा होगा जब सीएसके का मैच था आईपीएल का। इसके बाद वॉशिंगटन सुंदर भी गाइस वापसी कर रहे हैं, जसप्रीत बुमराह है, अर्शदीप सिंह को आपने देखा ही था अभी India वेस्ट इंडीज में। इसके अलावा रवि बिश्नोई है और मुकेश कुमार है। तो बहुत ही टीम गाइस काफी चेंजेस वाली लग रही है। अब इसमें से कौन-कौन से प्लेयर्स को आपको अपनी टीम में रखना है जिससे आप एक बेस्ट टीम बना पाओगे, उसी के बारे में अपन डिटेल एनालाइज करने वाले हैं। Guys IND versus IRE first T twenty match में सबसे बड़ा क्वेश्चन है भाई विकेट कीपर में किसको पिक करे, बड़ा कंफ्यूजन है। अब India की तरफ से तो गाइस सबको पता है संजू सैमसन है, जितेश शर्मा है, बट आयरलैंड का गाइस जो प्लेयर है ना ये लॉर्कान ट्यूकर जो कि नंबर तीन पे खेलेगा, भाई थोड़ा सा है ना, वैसे प्लेयर बहुत अच्छा है, मैं आपको बताऊँ काफी अच्छी बैटिंग कर सकता है, बट इसके साथ जो वीकनेस है ना वो थोड़ी सी ये है कि जिस वेन्यू पर ये मैच है ना डबलिन में, वहां पे तीन मैच खेले थोड़े से अट्ठाईस रन ही बनाए हैं, तो रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है। और India के अगेंस्ट दो मैच खेले और तेईस ही रन बनाए। वैसे मुझे ऐसा लग रहा है एज ए ग्रैंड लीग में अगर आप ग्रैंड लीग खेलने जा रहे हो तो ये प्लेयर सरप्राइज कर सकता है, क्योंकि एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है। आप देखिए इसने एक बड़ी इनिंग भी खेली हुई है चौरानवे रन की और अभी रिसेंटली ही खेली गई है, तो आप फोकस कर सकते हैं। बट थोड़ी अभी रिसेंट फॉर्म की मैं बात करूं तो उतनी बेटर नहीं है और India के अगेंस्ट स्ट्रगल है। संजू सैमसन नंबर तीन पे खेलेगा। ये प्लेयर आपके लिए आज के मैच के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि बैटिंग पोजीशन भी ऊपर है और एक अच्छी बैटिंग कर सकता है। और आयरलैंड के अगेंस्ट एक मैच खेला हुआ भी है 77 run. Record India West Indies के मैच में अच्छी नहीं गई थी सीरीज, तेरह सात बारह, बट इस वाले मैच सीरीज में आप देखेंगे संजू सैमसन एक अच्छी बैटिंग करेगा। इसके अलावा जितेश शर्मा को भी मौका मिल सकता है, आपने पंजाब किंग्स की तरफ से इसको खेलता हुआ देखा होगा, एक अच्छा प्लेयर है, अच्छी हिटिंग कर सकता है मिडिल ऑर्डर में आकर। लास्ट तीन मैचों में चौवालीस जीरो पांच। तो यहाँ पे गाइज अभी बड़ा कंफ्यूजन है कि विकेट कीपर में से फाइनली अपन किसको पिक करें। तो संजू सैमसन तो देखिए रखना ही पड़ेगा, ट्यूकर और जितेश शर्मा में से किसी को रखना है या नहीं रखना। सबसे बड़ी बात है जितेश शर्मा खेलेगा भी या नहीं खेलेगा, चांसेस थोड़े कम है, खेल भी सकता है ना भी खेले, बट ट्यूकर आपके लिए एक सरप्राइज पैकेट हो सकता है। बाकी अभी आप बॉलिंग सिलेक्शन करोगे ना वो ध्यान से कर लेना भाई, वहीं पर ही जीत छुपी है आज के मैच की।
यहाँ पे बात करूं आयरलैंड के बैटिंग सेक्शन की कि आयरलैंड की तरफ से कौन से बैट्समैन को पिक करे, क्योंकि भाई नई team है, team नहीं है मतलब अपने लिए काफ़ी नए प्लेयर हो जाए, काफ़ी टाइम बाद खेल रही है, वैसे प्लेयर पुराने ही हैं। सबसे पहला नाम है पॉल स्टर्लिंग, ओपनिंग पे आएगा और भाई इस वेन्यू पर ये बहुत अच्छा करता है, इस डबलिन के ग्राउंड पर, क्योंकि यहाँ पे पिच बैटिंग सपोर्टिव है और ये इसके फेवर वाली पिच है। इस वेन्यू पर पांच मैच खेले, 111 रन बनाए 22 के एवरेज से। बट इसके साथ भी एक दिक्कत है, India के अगेंस्ट खेलता है ना तो फॉर्म खराब हो जाती है। चार मैचों में केवल 45 रन, लास्ट तीन मैचों में 21, 35, 9। हैरी टेक्टर की बात करूं भाई नंबर चार पोजीशन पे खेलेगा और मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि हैरी टेक्टर ये सबसे इंपॉर्टेंट बैटर होगा इस team का। और आप देखिए जिस वेन्यू पर ये मैच है ना, इस वेन्यू पर भाई ने चार मैच खेले, 144 रन बनाए, 72 का एवरेज है। और India के अगेंस्ट दो मैच खेले, 103 रन बनाए। तो India के प्लेयर्स को गाइज ये बहुत अच्छे से खेलता है। सबसे बड़ी बात है स्पिन को बहुत अच्छा खेलता है ये। तो हैरी टेक्टर पे गाइज आप जरूर रिस्क ले सकते हैं। और एक चीज, बट एक चीज क्लियर कर दूं भाई, देखिए तीन मैचों की सीरीज है, हो सकता है फर्स्ट टी ट्वेंटी में ये ना चले, आने वाले दो मैच में चल जाए। प्लेयर क्लास है बट फॉर्म कंसिस्टेंट नहीं रहती किसी भी प्लेयर की, तो वो आप देख लेना कि हो सकता है ना भी चलेगा, या बाद में बोला आपने बोला था ट्रैक्टर को लेने के लिए मैंने लिया, वो परफॉर्म नहीं किया। रिकॉर्ड आपके सामने है बट लक आपका साथ चाहिए। इसके अलावा एंडी बेलबाइन की बात करूं भाई ओपनिंग पे आएगा, लास्ट तीन मैच चार पच्चीस तिरपन, इस वेन्यू पर पांच मैच 93 रन और India के अगेंस्ट चार मैच 80 रन। अब गई सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि इन तीन मैचों में, इन तीन प्लेयर में से भाई अपन अपनी team में किसको रखें। देखिए गाइस अगर आप एसएल की team बना रहे हो ना स्मॉल लीग की, तो मैं बोलूंगा हैरी टेक्टर को आप जरूर रख सकते हो एज ए बैटिंग सेक्शन में। और अगर आप ग्रैंड लीग की team बना रहे हो ना तो वहां पे एंड्रयू बेलबाइन और पॉल स्टर्लिंग में से किसी एक को लेके आ सकते हो, क्योंकि दोनों ही प्लेयर ऐसे हैं जो थोड़ा सा दिक्कत पैदा कर सकते हैं India के बॉलर्स इनके अगेंस्ट में। बट टेक्टर एक अच्छी पारी खेल सकता है। बाकी पॉल स्टर्लिंग अगर टिक गया तो एक बड़ी हिटिंग कर सकता है। तो मुझे लग रहा है अगर आयरलैंड पहले बैट करता है तो मैं हो सकता है इनके तीनों प्लेयर्स को भी रख लूँ या दो प्लेयर को लेके आऊँ, क्योंकि स्टार्टिंग में ये भी रन काफी बना सकता है। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं India की बैटिंग सेक्शन की। अब India की तरफ से गाइज यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो टोटल पांच बैट्समैन है, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट बनेंगे ऊपर के तीन बैटर। कौन कौन है? एक तो तिलक वर्मा नंबर चार पे खेलेगा और आप अभी रिसेंटली वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट देख कर आए हो, बहुत ही अच्छी बैटिंग करता है, मिडिल ऑर्डर में आकर लेफ्ट हैंडेड बैटर है और साथ में कई बार बॉलिंग भी कर लेता है। टी ट्वेंटी में एवरेज आपके सामने 58 का है। यशस्वी जायसवाल की बात करूं भाई ये बहुत बुरा धोएगा मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि खेलता भी है तो बहुत अटैकिंग खेलता है। टी ट्वेंटी में तीन मैच खेले, नब्बे रन बनाए, लास्ट तीन मैचों में पाँच चौरासी एक।
ऋतुराज गायकवाड़ का थोड़ा सा एवरेज है ना टी ट्वेंटी में उतना अच्छा नहीं है, सत्रह का ही एवरेज है। जब ये आईपीएल में खेलता है ना, जब बहुत अच्छा खेलता है, बट जब ये इंटरनेशनल मैचेस में आता है, जब पता नहीं क्या हो जाता है इस प्लेयर को, वो थोड़ा सा समझना मुश्किल है। इसके अलावा शिवम दुबे आपको मिडिल ऑर्डर में खेलता हुआ दिख सकता है। अगर ये खेलेगा ना तो एक के लिए एक प्लस और रहेगा। अगर शिवम दुबे लाइनअप में आता है ना, आप टीम में रख लेना, क्योंकि भाई ये बैटिंग के साथ बॉलिंग का भी ऑप्शन देगा, कम से कम दो ओवर बॉलिंग करा सकता है, एक अच्छी बॉलिंग कराता है। और रिंकू सिंह की बात करूं, मिडिल ऑर्डर में खेलेगा, अगर इसकी बैटिंग आती है तो आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है किस तरीके का बैटर है। बट मुझे ऐसा लग रहा है आप ज़्यादा मिडिल ऑर्डर के बैट्समैनों तक मत जाना, अभी थोड़ा सा आप ऊपर के बैट्समैन रख सकते हो, जिसमें कौन कौन है, तिलक वर्मा, ऋतुराज और यशस्वी जायसवाल। मुझे लग रहा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेंगे। इसके बाद संजू सैमसन भी आ रहा है, तो हो सकता है इतनी नीचे बैटिंग ही ना आए, थोड़ा सा वो वहां पे दिक्कत है। हाँ, अगर आयरलैंड की टीम बहुत अच्छा करती है तो आप ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से एक टीम वैसे भी बना के रखना कि अगर India की टीम क्लैप्स हो जाती है तो उस केस में मिडिल ऑर्डर के बैटर अच्छा करके दे सकते हैं। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं आयरलैंड के ऑलराउंडर सेक्शन की, कि आयरलैंड की तरफ से ऑलराउंडर्स में अपन किसको लेके आए। इसमें तीन नाम है, कर्टिस कैंपर, गैरेट डेनली और जॉर्ज डॉकरल। कर्टिस कैंपर जो कि इनका फास्ट बॉलर है, एक अच्छा प्लेयर है टी ट्वेंटी का, जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। गैरेट डेनली की बात करूं भाई, इस वेन्यू पर भी अच्छा कर सकता है और ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, बट मेरे हिसाब से उतना ज़्यादा इंपैक्टफुल नहीं है, क्योंकि अगर आप टी ट्वेंटी में देखोगे ना, इकसठ मैचों में केवल सैंतीस विकेट मिले और उन्नीस के एवरेज से रन बनाए, तो उतना खास नहीं है। पर जॉर्ज डॉकरल गाइस, मुझे ये थोड़ा सा प्लेयर इंप्रेसिव लग रहा है, क्योंकि ये बैटिंग में भी ऊपर आ सकता है, साथ में बॉलिंग भी कर सकता है। और लास्ट तीन मैचों में इक्कीस रन, एक विकेट, नौ रन। इस वेन्यू पर पांच मैच इक्यासी रन, India के अगेंस्ट चार मैच इक्यावन रन। तो यहाँ पे अगर आप तीनों को देखोगे ना तो उतने ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं दिख रहे, फॉर्म भी उतनी बेटर नहीं है। अभी अपन फाइनल टीम दिखाऊंगा तब बता दूंगा इन तीनों में से किसको पिक करना है। बाकी मेरे हिसाब से डॉकरल थोड़ा बेटर पिक है कंपेयर टू इन तीनों के, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोटेड करके रखना। India की तरफ से ऑलराउंडर सेक्शन में भाई ना तो अक्षर पटेल दिख रहे हैं ना हार्दिक पांड्या दिख रहे हैं। अब दिख रहा है वॉशिंगटन सुंदर, जो काफी टाइम बाद India में वापसी कर रहा है और एक बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, टीम का स्पिनर है और लास्ट दो मैचों में पचास रन दो विकेट, दस रन एक विकेट। डेफिनेटली गाइस रख लेना वॉशिंगटन सुंदर को, क्योंकि बैटिंग भी करता है और साथ में बॉलिंग का भी बहुत अच्छा बैकअप है। और आपको पता ही है मैंने आयरलैंड के प्लेयर्स को स्पिन खेलने में काफ़ी दिक्कत हो सकती है, तो सुंदर आपकी टीम में डेफिनेटली होना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है। कई भाई सोच रहे होंगे कि भाई आपने बोला था फ्री गिव अवे आने वाला है, भाई अभी आ जाएगा, थोड़ा सा वेट करिए, हर चीज आएगी, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन भी आएगा। बट अभी भी आपने पाँच हज़ार लाइक्स का जो टारगेट दिया था ना, वो शायद पूरा नहीं किया। पहले क्लिक कर दो भाई, आपसे रिक्वेस्ट है। आयरलैंड के बॉलिंग सेक्शन में देखिए, ध्यान से देख लेना कौन से बॉलर को रखना है। सबसे पहला नाम है मार्क अदायर, फास्ट बॉलर है, इस वेन्यू पर अच्छा करता है, तीन मैच खेले, छह विकेट है डबलिन के इस वेन्यू पर। और रिसेंट फॉर्म भी बहुत अच्छी है, आप देखिए सेवेंटी टू रन, एक विकेट, एक विकेट, चार विकेट।
तो मार्क अदायर गाइज मेरे हिसाब से आपकी team में होना चाहिए। बैरी मैकार्थी की बात करूं भाई फास्ट बॉलर है, ये भी आप देखिए लास्ट तीन मैचों में छह विकेट लेकर आया, बट थोड़ा सा क्या है इस वेन्यू पर तीन मैच खेले और एक ही विकेट मिला, वो थोड़ा सा वीकनेस है। बेन वाइट की बात करूं, काफी टाइम बाद खेल रहा है, एक अच्छी फॉर्म वाला स्पिनर है। और जे लिटिल आपने देखा ही होगा, गोल गुजरात टाइटन से खेलता है और इनका सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर है और एक अच्छी पावर प्ले में बॉलिंग कर सकता है, अच्छा स्विंग मिल सकता है और यशस्वी जायसवाल और इनको आउट भी करके दे सकता है। तो यहाँ पे अभी के लिए दो प्लेयर ऐसे हैं जो आप आयरलैंड की team से लेके आ सकते हो अपनी बॉलिंग सिलेक्शन में। पहला मार्क अदायर, दूसरा जे लिटिल, ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट बॉलर होंगे जिनको आप अपनी team में डेफिनेटली रख लेना। India साइड से अगर मैं बॉलिंग सेक्शन में बात करूं तो जसप्रीत बुमराह तो सबकी team में होगा ही होगा, क्योंकि इस पिच पे वैसे ही फास्ट बॉलर्स को एक्स्ट्रा हेल्प है, तो यहाँ पे ये काफी अच्छा करके देगा और काफी टाइम बाद वापसी कर रहा है, डेफिनेटली होगा। रवि बिश्नोई की बात करूं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट बनेगा क्योंकि गाइस आपको पता ही है आयरलैंड के प्लेयर को स्पिनर्स खेलने में दिक्कत है। अर्शदीप सिंह आपको पावर प्ले डेथ दोनों में बॉलिंग कराता हुआ दिख जाएगा और यहाँ पे मुकेश कुमार है। अब अभी इन चार में से गाइस देखिए बुमराह, बिश्नोई ये दो इंपॉर्टेंट बन गए। मुकेश कुमार और अर्शदीप में से किसको रखना है अभी पता लग जाएगा, क्योंकि अपन India के कम से कम सात आठ प्लेयर लेके चलेंगे, आयरलैंड के तीन चार प्लेयर ही रखेंगे, वो अभी आपको दिख ही जाएगा मैं किसको लेके आने वाला हूं। अब देखिए गाइस प्लेयर बैटल बता रहा हूं आपको थोड़ी सी। अब देखिए पॉल स्टर्लिंग स्पिनर्स के अगेंस्ट भी कितना स्ट्रगल करता है, आप खुद देखिए। रवि बिश्नोई चार बॉलों पे एक बार आउट कर चुका है इसको ऑलरेडी। डोकरल को बुमराह आउट कर चुका है, गैरेट डेनली को आवेश खान ने आउट किया है यहाँ पे। और ये आयरलैंड के कुछ प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, शायद ये भी आज का मैच खेल जाए, आपके पास रिकॉर्ड होना चाहिए, जिसमें क्रैग यंग एक इनका फास्ट बॉलर है, अगर ये खेलता है तो आप डेफिनेटली रख सकते हो। इस वेन्यू पर चार मैच छह विकेट है, India के अगेंस्ट दो मैच चार विकेट है, तो यंग गाइस काफी ज्यादा इंप्रेसिव रहेगा। इसके अलावा रॉस अदायर है, यहाँ पे फियोन हैंड है, टी ट्वेंटी में नौ मैचों में चार ही विकेट मिले हैं और यहाँ पे थियो वैन है, ये मुझे उतना इंप्रेसिव नहीं लग रहा। तो इन चारों में अगर यंग खेलता है तो आप रख लेना, बाकी अदरवाइज उतने ज़्यादा इंपैक्टफुल नहीं है। India के साइड से ये प्लेयर है जो बेंच है, जिसमें शाहबाज अहमद है, प्रसिद्ध कृष्णा है और आवेश खान है। मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी इन तीनों में से किसी को भी मौका मिलने की चांसेस बहुत कम है, क्योंकि ऑलरेडी प्लेइंग इलेवन डिसाइडेड सी लग रही है। इसमें से अगर कोई आता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दूंगा, डिस्क्रिप्शन में और comment पे लिंक है, आप ज्वाइन करके रखना। अब गाइस सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि भाई कौन सा बॉलर कितने ओवर्स करेगा और पावर प्ले में और डेथ में कौन बॉलिंग करेगा, ये भी एक बड़ा कंफ्यूजन है। अगर आयरलैंड की तरफ से मैं बात करूँ ना, देखिए दो बॉलर ऐसे हैं जो इनके लगभग पूरे ओवर करेंगे, एक तो मार्क अदायर और एक जे लिटिल। ये दो ओवर तो मुझे ऐसा लग रहा है चार चार आठ ओवर ये लगभग कर जाएंगे। इसके बाद जे लिटिल मार्क अदायर हो गए। इसके बाद मैरी मैकार्थी और बेन वाइट को भी लगभग मुझे लग रहा है पूरे ओवर मिल जाएंगे। और बाकी जो बचेंगे ना चार ओवर, इसमें कैंपर और डोकरल, ये हो सकता है दो दो ओवर का स्पेल कराए। तो पूरे ओवर वाले प्लेयर मुझे लग रहा है यह है मार्क अदायर, जे लिटिल, मैकार्थी और बेन वाइट। डेथ में कौन आएगा? जे लिटिल और मार्क अदायर। तो इसलिए दोनों काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जे लिटिल और मार्क अदायर। India की तरफ से देखिए जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह ये पावर प्ले और डेथ दोनों में बॉलिंग करेंगे दो दो ओवर। इसके बाद मुकेश कुमार मुझे लग रहा है डेथ में आएंगे, फिर रवि बिश्नोई है, और बाकी जो ओवर बच जाएंगे ना वो वॉशिंगटन सुंदर, दुबे, तिलक वर्मा। तिलक वर्मा के चांस कम लग रहे हैं बॉलिंग कराने के, शिवम दुबे के भी चांस मुझे कम लग रहे हैं। जो लग रहा है मुझे ओवर करा लेंगे वो है बुमराह, अर्शदीप सिंह, बिश्नोई, मुकेश कुमार और वॉशिंगटन सुंदर। सुंदर भी लगभग पूरे ओवर कराएगा ऐसा लग रहा है। डेथ में आएंगे अर्शदीप सिंह, बुमराह और मुकेश कुमार, ये तीनों डेथ के स्पेशलिस्ट बॉलर बन जाएंगे। अब गाइस आज, आज के मैच के आपको फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूँ, IRE versus IND first T twenty match final team. But इस वाली टीम में अगर कुछ भी चेंज होगा ना भाई, तो फाइनल अपडेट आपको मेरे Telegram channel sure expert support official में मिलेगा। कैसे ज्वाइन करना है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में फर्स्ट नंबर का लिंक है, बस क्लिक करके ज्वाइन करना है। और दूसरी चीज़ बता दूं भाई, मेरा हाई इन्वेस्टमेंट है ना My11Circle ऐप पे रहेगा, क्योंकि यहाँ पे गाइज मैं अगर खेलता हूँ ना तो भाई ग्रैंड लीग अगर आ गई ना तो फर्स्ट प्राइज मुझे कैश तो मिलेगा ही, साथ में एसयूवी कार मिलने वाली है। साथ में यहाँ पे कंपटीशन बहुत कम है, इजी विनिंग होती है, और मैंने India वेस्ट इंडीज़ में यहाँ पे अच्छी विनिंग की है, तो आपको बोलूँगा आप यहाँ पे खेलें, ज़रूर से डाउनलोड करें। क्या टीम बनाई है? विकेट कीपर में देखिए संजू सैमसन और एल ट्यूकर अभी के लिए मैंने रखा है, बट हो सकता है शायद मैं ट्यूकर को ना भी रखूँ, क्योंकि थोड़ा इसका रिकॉर्ड इस वेन्यू पर India के अगेंस्ट उतना बेटर नहीं है। इसके अलावा India के तीनों बैटर रखे, यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा और ऋतुराज गायकवाड़। तो India के लगभग ऊपर के चार बैट्समैन मैंने रख लिए, संजू, ऋतुराज, तिलक वर्मा और जायसवाल। इसके बाद कर्टिस कैंपर को यहाँ पे रखा है, वॉशिंगटन सुंदर जो India का बॉलर है, स्पिनर है। इसके अलावा India की तरफ से बुमराह, अर्शदीप सिंह, रवि बिश्नोई, ये मुझे लग रहा है तीन बॉलर स्पेशलिस्ट है, और जे लिटिल को रखा है। यहाँ पे आप कर्टिस कैंपर को मत रखना, इसकी जगह आप रखना मार्क अदायर को। और मार्क अदायर को क्यों रखना है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी आपको पूरे बताया है कितना अच्छा प्लेयर है और कितना अच्छा रिकॉर्ड है। तो मार्क अदायर, जे लिटिल ये बेस्ट चॉइस रहेंगे। और यहाँ पे ट्यूकर की जगह मैं हो सकता है कोई अदर प्लेयर को लूँ, वो आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे बता दूंगा। अब कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहेगा, उससे पहले गाइज ये एसयूवी कार जीतने का आपको My11Circle मौका दे रहा है, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके डाउनलोड कर लेना। 1500 का बोनस तो डाउनलोड करते ही मिल जाएगा और काफी अच्छी ऐप है। बट इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। कप्तान वाइस कप्तान के लिए देखिए डिपेंड करेगा India पहले बैट करता है या पहले बॉल करता है। अगर पहले बैट करता है तो हो सकता है मैं बैट्समैन को बनाऊं, अगर India पहले बॉल करता है तो हो सकता है बॉलर्स को बनाऊं।
तो कप्तान वाइस कप्तान के लिए गाइस मैं आपको टॉस के बाद अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो आप टॉस के टाइम वहां पे एक्टिव रहना, आपको अपडेट मिल जाएगा। तो IND versus IRE first T twenty match, मतलब India और आयरलैंड के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच है उसका डिटेल प्रीव्यू गाइस यहीं खत्म होता है। आप लोगों ने गाइस इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। गाइस मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था, और आप ऐसे ही वीडियो को देखते रहे, प्यार करते रहे, और जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार। बाकी गाइस देखिए कुछ भी चेंज होगा, कुछ भी अपडेट आएगा, उसके लिए मैं अब आपको सब चीज़ें टेलीग्राम पे बता दूंगा। बाकी कप्तान वाइस कप्तान के लिए देखिए अगर आप देखोगे ना, यहाँ पे अगर आपको चॉइस करना है तो यशस्वी जायसवाल भी एक बेटर चॉइस हो सकते हैं। अदरवाइज India अगर पहले बॉल करता है तो मैं बुमराह, अर्शदीप को भी कप्तान वाइस कप्तान कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि पेसर्स को थोड़ी एक्स्ट्रा हेल्प है और पेसर्स को मदद है, तो उस वजह से उनको भी रख सकता हूँ। ठीक है भाइयों, नमस्कार।